नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं द khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का द khabardar news में। आज 14 जनवरी है और साल का यह दिन MakarSankranti के रूप में मनाया जाता है। वहीं इस खास पर्व पर द khabardar news से बात करते हुए भारतीय जनता पार्टी पिछड़ा वर्ग मोर्चा के पूर्व Pradesh Adhyaksh Bhagat Singh Kushwaha ने क्या कहा, आइए आपको सुनाते हैं।
भाई साहब, MakarSankranti आ रही है, क्या अपील करेंगे लोगों से?
MakarSankranti के पावन और पवित्र पर्व पर सभी प्रदेश और देशवासियों को शुभकामनाएं। उनके जीवन में उल्लास और प्रकाश हो, उनका जीवन सुख, शांति और समृद्धि से परिपूर्ण रहे, इसी में मंगल कामनाएं इस MakarSankranti के पावन और पवित्र पर्व पर सभी देश और वासी और प्रदेशवासियों के लिए करता हूँ और उनको शुभकामनाएं प्रेषित करता हूँ।
सर, 20 तारीख को मोदी जी
बाईस जनवरी को हाल ही में।
राम मंदिर का उद्घाटन भी करने जा रहे हैं, क्या अपील करेंगे देशवासियों से?
22 जनवरी का दिन हमारे इस देश के लिए ऐतिहासिक दिन है। पूरा देश भगवामय का वातावरण बना हुआ है, यह बताने की जरूरत नहीं, पूरे देश के अंदर दिख रहा है। देश के प्रत्येक नागरिक के अंदर उत्साह है राम मंदिर के लिए, भगवान राम के लिए, हिंदू धर्म, हिंदू संस्कृति के लिए। और मैं सब देशवासियों से अपील करता हूं कि इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। यही शुभकामनाएं प्रेषित करता हूं।
हमारे reporter Ashish Dwivedi से बात करते हुए Bhagat Singh Kushwaha ने कहा, MakarSankranti ऊर्जा और उत्साह का पर्व है। आप सभी के जीवन में प्रकाश और उत्साह, सुख, समृद्धि और शांति आए। Bhagat Singh Kushwaha ने MakarSankranti पर्व पर सभी को शुभकामनाएं दी और आगे उन्होंने कहा कि 22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर एवं रामलला प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम ऐतिहासिक क्षण है। यह पूरे हिंदू संस्कृति और गौरवान्वित होने का दिन है। उन्हें सभी देशवासियों से रामलला प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में बढ़ चढ़ कर भाग लेने की अपील की।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।